So hello gamers and welcome back to my brand new tutorial video guys. आज के वीडियो में हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं AWESOMEKILLS graphics mod को in your FiveM। Yes guys, अभी तक मैंने जो वीडियो बनाया था वो बनाया था भाई gta 5 के लिए, बट अभी जो वीडियो आ रहा है वो आ रहा है फॉर FiveM। भाई अगर आप, आप आजकल भाई FiveM बहुत ही पॉपुलर हो चुका है, क्योंकि भाई ऑब्वियसली वो काफ़ी क्रिएटर्स लोगों को, काफ़ी कंटेंट क्रिएटर्स, काफ़ी लाइक जिन लोगों को gta 5 खेलना पसंद है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया तरीके से वो FiveM में अपने वीडियो बना रहे हैं वगैरह कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है। तो गाइज़ आज मैं आपके लिए लाया हूँ AWESOMEKILLS का installation video in the FiveM with ReShade. Yes, ReShade के साथ, ठीक है। ReShade का भी फ़िलहाल भाई दिक्कत चल रहा है FiveM के अंदर, बट मैंने उसका सॉल्यूशन ढूंढ निकाला है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम लोग उन सभी चीज़ों को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं और कैसे हम लोग एकदम ईजी तरीके से वर्क करवा सकते हैं, ठीक है। तो बिना किसी देरी के let's start the video. तो ऑल राइट गाइस, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो भाई AWESOMEKILLS जो ग्राफिक मॉड है, आप खुद यहाँ पे फोटोज़ में देखोगे कितना बढ़िया ग्राफिक मॉड लग रहा है, एकदम रिफ्लेक्शंस देखो आप, एकदम बढ़िया डिटेलिंग, एकदम बढ़िया हैवी चीज़ है, ठीक है। भाई इस चीज़ को चलाने के लिए भाई सबसे पहले हमको क्या चाहिए वो मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है। अभी आपको FiveM में चलाना है तो ऑब्वियसली गाइस आपको खाली FiveM ही चाहिए, बस आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ऑल्सो एक और चीज़ भाई, आप अगर लाइक अपने खुद के सर्वर में खेल रहे हो तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आप किसी दूसरे बंदे के सर्वर में खेल रहे हो, ठीक है, तो आपको पहले उनसे परमिशन लेना है कि भाई क्या मैं ग्राफिक मॉड लगा के खेल सकता हूँ आपके सर्वर के अंदर, ठीक है। भाई वैसे तो कोई मना नहीं करता, ठीक है, क्योंकि ग्राफिक मॉड ही है, उससे भाई किसी प्लेयर को एडवांटेज वगैरह कुछ नहीं, उसका खाली गेम ही अच्छा दिखेगा, बाकी उसका स्किल एडवांटेज नहीं मिलेगा उसको। पर भाई पूछने में कुछ नहीं जाता है, क्योंकि अपने को नहीं चाहिए अब खाली फोकट अपने पे बैन आए, इसलिए आप एक बार पहले पूछ लो उस सर्वर के ओनर या फिर स्टाफ या फिर एडमिन से कि क्या मैं ग्राफिक मॉड लगा के खेल सकता हूँ। अगर वो परमिशन देते हैं तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलो भाई अभी मैंने सब कुछ आपको बता दिया है, अभी हम लोग शुरू करते हैं डाउनलोडिंग प्रोसेस। तो सबसे पहले हम यहाँ पे AWESOMEKILLS के graphics mod के साइट के ऊपर आएंगे, सारी के सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल होगी। हम लोग को यहाँ पे 23.6 वाला जो आपको दिख रहा है करंट वर्जन, उसको हमें करना है डाउनलोड, ठीक है। ये अपना डाउनलोड शुरू हो जाएगा, हमें इसको आप कहीं से भी कर सकते हो, मैं इसको यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ। ऑल्सो गाइज हमको ReShade का सेटअप भी डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे ReShade का सेटअप डाउनलोड करेंगे, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, हमको सिंपली यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो ठीक है गाइज, हमारी यहाँ पे दोनों के दोनों फाइल्स एक्चुअली में डाउनलोड हो चुकी है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो AWESOMEKILLS का ग्राफिक मॉड और ReShade का सेटअप। अभी हमको क्या करना है कि अगर आपको पता है आपका FiveM का डायरेक्टरी कहाँ है, तो आपको सबसे पहले अपनी FiveM की डायरेक्टरी ओपन करनी है, ठीक है। तो मेरी जो FiveM की डायरेक्टरी है वो है ये रही, ये देखो, ये है मेरी FiveM का डायरेक्टरी। इसके अंदर गाइस हमको सबसे पहले क्या करना है, हमको जाना है एप्लीकेशन डेटा फोल्डर के अंदर, उसके बाद हमको जाना है सिटीजन कॉमन डेटा, ठीक है। अभी यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास तीन फाइल्स अवेलेबल है। ये देखो यू आई गेम कॉन्फ़िगर, ये एक्चुअली में FiveM का फाइल्स है, ठीक है। तो इसके साथ हमें छेड़छाड़ नहीं करनी है, और अगर आपकी गलती से डिलीट भी हो जाए ये तीन फाइल तो कोई दिक्कत नहीं, आपको FiveM को एक बार लॉन्च करना है, उसके बाद आपका FiveM क्रैश होगा, आपको FiveM को वापस से लॉन्च करना है जिससे ये तीनों की तीनों फाइल FiveM डाउनलोड कर लेगा अपने से, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं अगर ये फाइल डिलीट भी हो जाए तो, पर मोस्टली आप डिलीट ना होने दो, ठीक है। अभी क्या करना है हमको ग्राफिक AWESOMEKills graphics का आर ए आर फाइल को ओपन करना है। उसके बाद गाइस हमको क्या करना है कि मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। AWESOMEKills ग्राफिक मॉड है जो कि एक्चुअली में एक ओ आई वी फाइल है, ठीक है। तो उसके अंदर हम लोग भाई कैसे काम करेंगे तो मैं आपको बताता हूँ हमको FiveM के लिए उसको कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ठीक है। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे AWESOMEKills graphics mod की ओ आई वी को ओपन करना है। उसके बाद गाइस हमको यहाँ पे जाना है कंटेंट के ऊपर, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे फोल्डर्स हैं, ठीक है। अभी हमको क्या करना है, एक फोल्डर को ओपन करना है। अभी देखो यहाँ पे वेदर का फाइल है, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ पे कॉमन डेटा फोल्डर के अंदर, ठीक है, ये जो डेटा फोल्डर है इसके अंदर हमको नया फोल्डर बनाना है जिसका नाम देना है time cycle, T I M E C Y C L E, time cycle हमको नाम देना है। उस फोल्डर के अंदर गाइस हमें ये सभी चीज़ें डालनी है, ठीक है। ये डब्लू ओवरकास्ट है, ये डब्लू क्लियर है, ठीक है। ये हो गया अपना वेदर का फाइल, ये एक्स एम एल फाइल है। सॉरी भाई मैंने गलती से ओपन कर दिया, मेरे को ओपन नहीं करना था। यहाँ से हम लोग जो वेदर की जो डब्लू एक्स एम एल जो फाइल्स है वो सभी हमको को यहाँ पे ले आना है, ठीक है। ये देखो एक्समस है तो ये एक्समस का फाइल है, ये फॉगी वेदर है तो ये फॉगी का फाइल है, ठीक है। थंडर, उसके बाद हो गया न्यूट्रल, उसके बाद हो गया अपना स्मॉग, उसके बाद क्या है विजुअल सेटिंग्स डॉट डेट, ठीक है। विजुअल सेटिंग्स डॉट डेट को हमको यहाँ पे डालना है, ठीक है, बाहर डेटा में, ठीक है। ये हो गया। फिर एक्स्ट्रा सनी वापस से जाएगा टाइम साइकिल के अंदर, ठीक है। उसके बाद आ गया हमारा डिफरिंग लाइट्स, तो डिफरिंग लाइट्स जो एक्चुअली में यहाँ पे बाहर आएगा, ठीक है। वापस से हम लोग टाइम साइकिल के अंदर चल जाते हैं क्योंकि ये देखो रेन का वेदर है यहाँ पे। फिर हमको ना एक एक फाइल चेक करना है। एन वी ई के साथ भी आप सेम ही चीज़ कर सकते हो, बट एम वी अभी ये जो ये देखो आपको graphics dot Y T D file है, तो हमको क्या करना है यहाँ पे डेटा के अंदर यहाँ पे एक नया फोल्डर बनाना है जिसका नाम देना है टेक्सचर्स, ठीक है। टेक्सचर्स फोल्डर दिया और यहाँ पे हमको ग्राफिक्स वाई टी डी यहाँ पे ले आना है, ठीक है। आप कोई भी ग्राफिक मोड के साथ ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है, as long as you get all the files, ठीक है। आपको पता हो कि भाई कौन सी फाइल कहाँ पे जाएगी, ठीक है। यहाँ पे एक डिफरिंग लेस एफ एक्स सी है तो इसको एफ एक्स सी यहाँ पे डाल देते हैं। और यहाँ पे हमारे एक लास्ट फाइल है जो कि है वेदर का फाइल, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे टाइम साइकिल के अंदर सॉरी ये हो जाएंगे। अभी गाइस हमारे यहाँ पे AWESOMEKills जो है वो एक्चुअली में इंस्टॉल हो चुका है, तो आप इजीली खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आपको अपना FiveM लॉन्च करना है, आपका AWESOMEKills graphic mod install हो चुका है। पर अगर गाइज आपको ReShade चाहिए, ठीक है, तो मैं ReShade का इंस्टॉलेशन आपको बताता हूँ। तो ये देखो ReShade का मेरे पास जो सेटअप है वो है लेटेस्ट वर्जन ऑफ ReShade जो कि है 5.9.2। इसको हम लॉन्च करेंगे, ठीक है। हमने ReShade के सेटअप को लॉन्च किया। अभी हमको क्या करना है, हम अपनी gta 5 को सिलेक्ट करना है। देखो ये मेरा gta 5 है, मैं यहाँ पे पाथ कंफर्म कर लेता हूँ कि ये मेरा ही gta 5, ठीक है। Epic Games GTA 5 GTA 5, okay. Next करना है हमें।
Microsoft DirectX ten eleven twelve next. मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया, पर मैं पहले इसको अनइंस्टॉल करूँगा क्योंकि मेरे को फालतू का कोई सीन नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ से वापस से ReShade के इंस्टॉलेशन ओपन करूँगा, मैं अपना जी टी ए 5 को ओपन करूँगा, next, DirectX ten eleven twelve next. उसके बाद मैं अपना नेक्स्ट करूँगा क्योंकि मेरे पास अभी कोई प्रीसेट नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पर अनचेक ऑल करके चेक ऑल करूँगा, नेक्स्ट करूँगा, जिससे ये सभी अपने जो इफेक्ट्स है वो डाउनलोड कर लेगा। हो गया डाउनलोड, चलो बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे अपना गाइस ReShade तो इंस्टॉल हो चुका है। अभी हमको क्या करना है कि सबसे पहले हमको AWESOMEKILLS का जो graphics mod है उसके पैक को वापस से ओपन करना है, ठीक है। अभी हम लोग जाएंगे, यहाँ से ही मैं चला जाता हूँ, हम लोग जाएंगे अपने FiveM application data और प्लगइन्स के अंदर जाएंगे और यहाँ से हमको AWESOMEKills graphics mod के ना हमको ReShade की कुछ फाइल्स मिलेगी, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ, ये जो फाइल्स है ना awesome kills not dot game play and ये तीन फाइल, ये तीन फाइल एक्चुअली में ReShade के प्रीसेट है फॉर AWESOMEKILLS। तो हमें इन तीनों को प्लगइन्स फोल्डर में ले आना है। हमारे यहाँ पे AWESOMEKILLS की जो फाइल है उसका काम हो गया। अभी हम लोग ओपन करेंगे अपने gta 5 का डायरेक्टरी को, ठीक है। तो मैं यहाँ से अपना gta 5 का डायरेक्टरी ओपन कर लेता हूँ। ये है गाइस मेरा gta 5 का डायरेक्टरी। यहाँ से हमको क्या करना है कि सबसे पहले हमको ReShade preset dot I N I, ReShade dot I N I, उसके बाद हमको सिलेक्ट करना है अपना D X G I dot D L L, उसके बाद ReShade shaders का फोल्डर सिलेक्ट करना है, इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद हमें इसको प्लगइन्स फोल्डर में ले आके यहाँ पे कर लेना है पेस्ट, ठीक है। तो हमने ReShade को अभी इंस्टॉल कर लिया है अपनी FiveM के अंदर। अभी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो कि मैंने किया है बट आपने नहीं किया होगा, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ आपके में क्या सीन होगा, ठीक है। मैं पहले इस लाइन को हटा देता हूँ, इस लाइन का मैंने आपको इंपॉर्टेंस दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैंने इस लाइन को हटा दिया अपने सिटीजन एफ एक्स I से। अभी अगर मैं FiveM को लॉन्च करूँगा ना तो मेरा ReShade रन नहीं करेगा, ठीक है। रन कैसे करवाना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अभी जैसे आप FiveM लॉन्च करेंगे तो आपको यहाँ पर ReShade का ट्यूटोरियल वगैरह आ जाएगा, बट मेरे में नहीं आया। क्यों? क्योंकि मैंने वो लाइन हटा दिया, ठीक है। अभी मैं आपको सबसे पहले क्या बताता हूँ, सबसे पहले हमको FiveM के अंदर सेटिंग्स के अंदर जाना है, ठीक है। मैंने देखा अपना फेस कैम थोड़ा नीचे किया इसलिए आपको दिखे। उसके बाद हमको जाना है गेम के अंदर और यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है ना, यहाँ पे टिक होगा, आपको उसको अनटिक कर लेना है, ठीक है। ऐसा होगा आपका, पर उसको उसको अनटिक कर लेना है, क्लोज करना है, अपने FiveM को एग्जिट करना है, ठीक है। वापस से आप अपने FiveM को लॉन्च करो, ठीक है। लॉन्च करने के बाद गाइज कभी भी मेरा ReShade नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि वो लाइन मैंने ऐड नहीं किया। अभी लाइन कैसे ऐड करते हैं, सबसे पहले हमको एफ एट दबाना है और यहाँ पे गाइज आप देख सकते हो कि ये देखो मेरा ReShade तभी चालू होगा जब मैं ये लाइन ऐड करूँगा। तो लाइन कैसे ऐड करनी है, यहाँ से साइड पे आपको ओपन लॉक दिख रहा है, उसको हमें ओपन करना है। उसके बाद हमको यहाँ पे कंट्रोल एफ करके सर्च करना है ReShade 5। आप जैसे कि देख सकते हो मैंने टाइप किया ऑलरेडी, मैं टाइप करता हूँ R E S H A D E five.
नेक्स्ट करो। यहाँ पे देखो ये लाइन मेरा यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। मैं इसको बड़ा करके दिखाता हूँ। ये देखो ये मेरा लाइन है। अभी इस लाइन को गाइज, इसको कैंसिल कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ये लाइन को मेरे को कॉपी करना है, ठीक है। ये मैं यहाँ से इसको करूँगा कॉपी। अभी हमको जाना है, FiveM को बंद कर देना है, ठीक है। मैं यहाँ से FiveM को कर लूँगा एग्जिट। एप्लीकेशन डेटा के अंदर जाना है, citizen F X I N I. यहाँ पे हमको दो बार एंटर दबा के बॉक्स ब्रैकेट देके एड ऑन्स बनाना है। बॉक्स ब्रैकेट क्लोज, एंटर दबा के हमें ये लाइन ऐड कर लेनी है, जिससे अपना ReShade जो है वो चालू हो जाएगा। अभी मैं जैसे ही FiveM को लॉन्च करूँगा ना, मेरा ReShade FiveM में चालू हो जाएगा, ठीक है। ये देखो गाइस, ध्यान से देखते रहना। और ये देखो गाइस, अपना ReShade is now perfectly working in our FiveM। अभी चलो ReShade को ना अपने सभी प्रीसेट को ऑन करने दो, और जब तक ReShade अपने प्रीसेट्स को ऑन करता है तब तक मैं ज्वाइन करता हूँ जिस सिटी में मैं खेलता हूँ, जिसका नाम है फैंटम सिटी। और भाई सच कहूँ ना, अभी अभी भाई इस सिटी में बहुत ही बढ़िया मेरे को आरपी मिल रहा है और मज़ा आ रहा है भाई खेलने में, क्योंकि मैं भाई ना बालास गैंग का मेंबर बन चुका हूँ भाई। ReShade अपना इंस्टॉल हो चुका था, हम इसका ट्यूटोरियल कंप्लीट कर लेते हैं। तो होम बटन दबा के हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करेंगे और फिनिश करेंगे। तो अपना यहाँ पे ReShade का जो है वो हो गया, हो गया। अभी हम लोग को AwesomeKills के प्रीसेट को इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे ReShade प्रीसेट को क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो AwesomeKills के तीन आए, हमको पहले वाला सिलेक्ट करना है, आपको पहले वाला करो, दूसरे वाला करना है, दूसरा वाला करो, तीसरे वाला करना है, तीनों के तीनों आप चेक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेंगे, जिससे गाइज अपना जो AwesomeKills का जो प्रीसेट है वो यहाँ पे हो गया है लो। और देखो गाइस कैसे पूरा डिफरेंस हो चुका है पूरी गेम के अंदर। अभी तो गेम के अंदर भी आपको मैं जाके बताने वाला हूँ, ठीक है, क्या चक्कर है। ये देखो गाइस, हम लोग अभी आ चुके हैं सिटी के अंदर, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अभी गाइस ऑब्वियसली लैग आपको फील होगा, क्योंकि भाई सीन ये है कि FiveM के अंदर एट अ टाइम किसी सिटी के अंदर बहुत सारे जो प्लगइन्स है ना वो लोड होते हैं एक ही टाइम पे, ठीक है। ये देखो गाइस, ये है अपना भाई AWESOMEKills graphics mod. मैं आपको दिखाता हूँ डिफरेंस। अभी ये रात को ही हमेशा आता है ना भाई, मेरा प्लेयर रात को हमेशा क्यों आता है पता नहीं। मैं आपको डिफरेंस दिखाता हूँ, वहाँ पे जो आपको ट्रेन का डब्बा है ना वहाँ पे जाके मैं आपको डिफरेंस दिखाता हूँ। नहीं कोई मेरे को ठोक ना दे भाई खाली, ठीक है। ये आपको डिफरेंस दिखाता हूँ, मैं यहाँ पे खड़ा रह जाता हूँ, ठीक है। आप मेरे कैरेक्टर को देखना और आप मेरे ये बैकग्राउंड को देखना, ठीक है। मैं होम दबा के सबसे पहले मैं AwesomeKills के प्रीसेट को बंद करता हूँ, ठीक है। आ, ये रहा, इसको सिलेक्ट करता हूँ। रुको अभी यार मेरे को अनचेक ऑल करना पड़ेगा, तो ठीक है। मैं देखो एक एक करके मैं सभी इफेक्ट्स को बंद कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप खुद देख सकते हो कि भाई कितना फ़र्क आ रहा है हर एक चीज़ का, ठीक है। ये देखो मैंने सभी इफेक्ट्स बंद कर दिया है यहाँ पे। ये देखो अभी गेम देखो, और मैं सभी इफेक्ट्स को चालू करूँगा, ठीक है। मैजिक ब्लूम, ये ये देखो कलरनेस जो इतना आ रहा है ना भाई, ये देखो पूरा गेम यहाँ पे मेरा चेंज हो चुका है भाई। एक चीज़ बताओ, पूरा गेम यहाँ पे चेंज हो चुका है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा घूम के दिखाता हूँ शहर में। अभी टाइम कितना हुआ है भाई, तीन बजे है, ठीक है। तीन घंटे में हो जाएगा सुबह, तीन चार घंटे में सुबह हो जाएगा। पर मैं आपको घूम के दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो पूरा लाइट का टेक्सचर्स आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से सब कुछ चल रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे आप देखो, मैं आपको अपनी मेरी गाड़ी दिखाऊँ तो ये देखो गाइस मेरा कार है। ओ भाई साहब, ये देखो गाइस ये है मेरा कार सुल्तान आर एस। और गाइस आप रिफ्लेक्शन चेक चेक कर सकते हो भाई, लाइट रिफ्लेक्शंस देख सकते हो, एकदम हैवी है आ रहे। और गाइस देखो कितना बढ़िया गेम यहाँ पे चल रहा है। ऑब्वियसली एफ पी एस में मार खा रहा है क्योंकि भाई इतने सारे स्क्रिप्ट्स एक टाइम पे लोड होते हैं, ठीक है। आप किसी सिटी में जाते हो तो बहुत सारे स्क्रिप्ट एक टाइम पे लोड होते हैं, बहुत सारी गाड़ियाँ लोड होती है, आपकी कितनी सभी चीज़ें चल रही होती है, आपका एफ पी एस पे मार हंड्रेड परसेंट पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप स्ट्रीम कर रहे हो और आपके पास मेरी तरह मिड रेंज पीसी है तो आप अपनी गेम को ना नॉर्मल सेटिंग्स में भी खेल सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका मेरी तरह ही मिड रेंज का पीसी है तो आप अपने गेम को नॉर्मल सेटिंग्स में खेल सकते हो, जिससे आपका स्ट्रीम में भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और आप यहाँ से अगर आपको कुछ ज़्यादा दिक्कत लग रहा है किसी में तो आप यहाँ से कोई भी प्रीसेट को बंद कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं आपको लग रहा है कि भाई मेरा जो गॉड वेज है वो मेरे को एफ पी एस में काफ़ी मार दे रहा है तो मैं यहाँ पर गॉड वेज बंद कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको अपने तरीके से मॉडिफाई कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको लाइक you know H D R नहीं चाहिए, अनटिक कर दो, एच डी आर गया। लाइट रूम नहीं चाहिए, अनटिक कर दो, लाइट रूम गया, भाई दैट्स द थिंग. तो आप अपने तरीके से देखोगे भाई आपको कहाँ पे एफ पी एस मिल रहा है, कहाँ पे नहीं मिल रहा है। और अगर आपको ये भाई वीडियो पसंद आया हो, first of all make sure you hit the like button. भाई ऑसम किल्स को कॉन्फ़िगर करने में भाई एक्चुअली में काफ़ी टाइम लगा है, तो thank you very much for watching the video. आप चेक करो, अच्छा लगा है तो बताओ। अभी ये बैठ गया तो उठेगा कैसे, उठ गया। तो anyway thank you very much for watching the video. भाई जैसे ही कहा मैंने, लाइक करो भाई वीडियो को, एटलीस्ट ट्वेंटी लैक्स का मैं एम रखता हूँ भाई, ट्वेंटी लैक्स तो इनफ है भाई लाइक करने के लिए। And see you guys in the next video. तब तक stay safe, keep gaming and keep supporting the channel.